Let's do question number 5th of exercise 3A, that is linear equation in two variables. Question number 5th is solve each of the following systems of equations graphically. हमें ग्राफिकली सॉल्व करना है इक्वेशन को और ये हमारी दोनों इक्वेशंस दे रखी हैं। तो हमें इसका मतलब ग्राफिकली का मतलब x और y की ऐसी वैल्यू निकालनी होगी जो इस दोनों इक्वेशंस को सेटिस्फाई करें। तो कैसे निकालेंगे देखिए, फर्स्ट इक्वेशन हमारी दे रखी है three x plus two y equals to twelve. तो इसे सॉल्व करना है तो उसके लिए हम ग्रिड बनाएंगे, ग्रिड बनाएंगे जिसमें x और y की वैल्यूज़ लिखेंगे। ये आई x और ये आया y। अब यहाँ पे x और y की क्या वैल्यू देखें, देखिए अगर आप देखें यहाँ पे अगर मैं x zero रखती हूँ तो two y equals to twelve हो जाएगा, जिसकी वजह से y, अगर y निकालें तो 2 से डिवाइड कर सकते हैं 12। और इसी तरीके से अगर हम y को 0 रखते हैं तो three x equals to twelve हो जाएगा और हमारा x की वैल्यू ईजिली आ सकती है क्योंकि 12 3 से डिवाइड होता है। तो हम दोनों चीज़ें रख के देख लेते हैं। एक बार x को 0 रखा हमने, putting x equals to 0, तो क्या आया three into zero plus two y equals to twelve. तो ये आ गया two y equals to twelve और y की वैल्यू आ गई हमारी twelve upon two, that is six आ गई। तो हमने यहाँ पे 6 लिख दी। अब हम y 0 रख रहे हैं, putting y equals to 0, तो ये आ गया three x plus two into zero equals to twelve. तो ये आ गया three x equals to twelve. तो x की वैल्यू आ गई twelve upon three, that is four, right. तो हमने y 0 रखा तो x आया 4। अब और दूसरी क्या वैल्यू रख सकते हैं, देखिए अगर हम, हमें पता है 12, यहाँ पे अगर हम 1 रखें y की वैल्यू तो ये 2 आएगा। 12 में से 2 इधर गया तो माइनस हुआ तो 10 आ गया, लेकिन 10 3 से डिवाइड करेंगे तो 3.33 आएगा, तो वो गलत हो जाएगा। गलत नहीं मतलब उसको हम ग्राफ पे प्लॉट नहीं कर पाएंगे एक्यूरेटली। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे x की जगह 1 रख के देखते हैं। अगर x की जगह 1 रखा तो ये 3 माइनस हुआ नाइन बाई टू, उसको भी प्लॉट कर सकते हैं 4.5, राइट। नहीं तो अगर 2 रखेंगे तो भी इजीली हो जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स माइनस हुआ 12 में से तो 6 बचा और 2 से डिवाइड हो गया। तो आप यहाँ पे 1 भी रख सकते हैं और 2 भी रख सकते हैं। तो मैं 1 करके देख रही हूँ, putting x equals to one, तो ये कितना आ गया three into one plus two y equals to twelve, तो ये आ गया three plus two y equals to twelve. तो टू वाई की वैल्यू कितनी आ गई, twelve minus three that is nine. तो y कितना आ गया, nine divided by two that is four point five. तो हमने x की वैल्यू अगर वन रखी तो y आया हमारा फोर पॉइंट फाइव। अब नेक्स्ट इक्वेशन सॉल्व करते हैं। सेकेंड इक्वेशन है हमारी five x minus two y equals to four. तो अब ये देखिए इसमें हम फिर से यही देखेंगे कि x की वैल्यू रखें या y की वैल्यू क्या रखें कि ये डिवाइड हो जाए, राइट right? अगर हम x की वैल्यू ज़ीरो रखते हैं तो ये ईजिली फोर डिवाइड है टू से, राइट right? लेकिन अगर हम y की वैल्यू ज़ीरो रखते हैं तो ये इधर फोर के फाइव से डिवाइड है तो वो पॉइंट एट आएगा, तो पॉइंट एट मीन्स एट बॉक्सेस हो जाएगा। तो हम उसको रिस्क ही क्यों लेना, हम सबसे पहले x को ज़ीरो रखते हैं फिर उसके बाद देखेंगे। तो उसके लिए हमने ग्रिड बनाया x और y की वैल्यू रखने के लिए, राइट। तो हमने यहाँ x और यहाँ y, अब हमने putting x equals to zero, तो y देखिए five into zero minus two y equals to four, तो ये आया minus two y equals to four, तो y कितना आ गया माइनस का four upon two that is minus two. तो हमने क्या लिखा, x zero रखा तो y आया माइनस का टू। देखिए और क्या रख सकते हैं, अगर हम x को वन रखते हैं तो भी ये इधर आके सॉर्ट आउट हो सकता है, पॉइंट फाइव आएगा जिसे हम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे putting x equals to one रख के देखा तो five into one minus two y equals to four हो गया। अब five minus two y equals to four, तो minus two y equals to four, ये प्लस का फाइव था इधर आके माइनस का हो गया, राइट। तो ये आ गया हमारा माइनस का two y equals to minus one, minus minus cancel हो गया तो y आ गया वन अपॉन टू, और वो we can say that zero point five, right. तो अब देखिए x अगर वन था तो y आ गया ज़ीरो पॉइंट फाइव। अब देखिए x या y में से हम क्या वैल्यू रख सकते हैं, अगर मैं y x की वैल्यू टू रखती हूँ तो भी सॉर्ट आउट हो जाना चाहिए ये। तो हम देखिए putting x equals to two. तो x की वैल्यू अगर टू रखी तो ये आया five into two minus two y equals to four. तो ये आया ten minus two y equals to four. तो माइनस टू वाई की वैल्यू कितनी आ गई, फोर, और ये माइनस का हो गया टेन यहाँ के, क्योंकि उधर प्लस का तो, तो minus two y equals to minus six बच गया। माइनस माइनस कैंसिल हुए तो y की वैल्यू आई six upon two, that is three. तो x अगर टू है तो y है थ्री। चलिए ग्राफ बनाते हैं। अब देखिए ये दो इक्वेशंस दी हुई हैं, ये पहली इक्वेशन है और ये हमारी सेकेंड इक्वेशन है, और वो उसके नीचे उसके पॉइंट्स दिए हुए हैं, ये पॉइंट्स दिए हुए हैं, राइट। तो उससे पहले हम ग्राफ पे प्लॉट कर लेते हैं x और y कहाँ है। तो ये हमारा आया x पॉजिटिव वैल्यूज, यहाँ x नेगेटिव, यहाँ y पॉजिटिव, और ये आ गई हमारी y नेगेटिव। ये आया हमारा zero one two three, maximum six तक है, तो फोर फाइव सिक्स सेवन तक ले लिया मैंने। अब one two three four five six seven तक ले लिया। Minus one minus two minus three minus four minus five minus six minus seven minus one minus two minus three minus four minus five minus six, right. अब देखिए यहाँ पे x ज़ीरो है तो y सिक्स है, तो x ज़ीरो यहाँ हुआ और y सिक्स, तो y सिक्स ये हो गया, ये वाला पॉइंट। तो हमने मार्क कर देंगे ये वाला पॉइंट, x ज़ीरो है y सिक्स है। नेक्स्ट अगर देखें तो x फोर है y ज़ीरो है, x, x फोर है y ज़ीरो है, तो y ज़ीरो यहाँ हुआ, x फोर यहाँ आएगा, राइट। तो हमने इसे प्लॉट कर दिया पॉइंट x फोर और y ज़ीरो। नेक्स्ट पॉइंट देखिए x वन है तो y फोर पॉइंट फाइव है, तो x वन है तो y फोर पॉइंट फाइव है, तो दिस इज द पॉइंट. तो यहाँ पे हमने मार्क किया one and four point five. Line खींच देते हैं तीनों पॉइंट को मैच करके, ये हमारी लाइन आ गई, राइट। तो इस पे लिख दीजिए कौन सी इक्वेशन हो गई है, three x plus two y equals to twelve. अब नेक्स्ट इक्वेशन देखिए, नेक्स्ट इक्वेशन में x zero है, y minus two है, तो x zero यहाँ हुआ, y minus two, तो माइनस टू तो ये वाला पॉइंट हो गया। तो यहाँ पे मार्क कर दिया हमने x zero और y minus two. अब नेक्स्ट देखिए x one है, y zero point five है, तो x one हुआ और y zero point five plus का, राइट। तो ये वाला पॉइंट आ गया। तो हमें ये मार्क करना है वन एंड ज़ीरो पॉइंट फाइव। अब नेक्स्ट देखिए x to है और y three, तो x to है और y three, तो ये वाला पॉइंट आ गया x two and y three. तीनों पॉइंट्स को मैच करके एक लाइन खींच देते हैं, ये आ गई। अब इस पे लिख देंगे, ये थी five x minus two y equals to four, right. अब देखिए पॉइंट देखना है कि कौन सा पॉइंट है। अब देखिए कौन सा x और y का पॉइंट है जो इसको सेटिस्फाई करता है, तो वो कैसे पता चलता है, जहाँ इंटरसेक्शन पॉइंट होता है, तो ये इंटरसेक्शन पॉइंट है, तो y का पॉइंट ये है और x का पॉइंट ये है, राइट। तो यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं, लाइन ड्रॉ कर दी हमने, ये वाला y का पॉइंट हो गया और ये वाला x का पॉइंट हो गया, राइट। तो x कितना आ गया हमारा, x आ गया हमारा टू और y आ गया थ्री, जो दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाइड करता है। आंसर।